तो फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे थे क्लास ट्वेल्थ का chapter first reproduction in organisms या फिर जीवों में जनन। तो लास्ट वीडियो में हम हमारा टॉपिक चल रहा था आर्टिफिशियल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या कृत्रिम कायिक जनन, जिसका मैंने पार्ट नंबर फर्स्ट आपको बता दिया था, कलम लगाना, ठीक है। पार्ट बी है दाब लगाना या फिर लेयरिंग, लेयरिंग, ठीक है। तो जो दाब लगाना है इसके भी काफ़ी सारे पार्ट्स हैं, ठीक है। फर्स्ट है सरल दाब। जो दाब भी लगता है पौधों में वो भी बहुत सारे प्रकार से लगता है। एक होता है सरल दाब, एक शीर्ष दाब, एक खाई दाब, एक संयुक्त दाब, एक स्तूप दाब और एक ड्रॉप दाब, ठीक है। तो पहले दाब लगाना क्या होता है हम ये पढ़ लेते हैं। तो इस विधि में मातृ पादप से जुड़ी शाखाओं को मृदा में दबाकर उन पर जड़ें विकसित की जाती हैं। जो मातृ पादप होता है, मातृ पादप ही की जड़ें दबाई जाएंगी, ठीक है। इस विधि में जो मातृ पादप होगा उससे जो जुड़ी हुई शाखाएं होंगी, मतलब जैसे कोई मातृ पादप है उसकी शाखाएं हैं, ठीक है, तो इन शाखाओं को हम मृदा में दबा देंगे। मृदा को दबाकर जब न्यू प्लांट होगा तो इनसे ही न्यू जड़ें उत्पन्न की जाती हैं, विकसित हो गई। जब हम इसकी शाखा को मृदा में दबा देंगे तो ये ऑब्वियसली सी बात है जड़ें उग जाएंगी, ठीक है, विकसित की जाती हैं, जिसके लिए पौधे के आधार भाग से विकसित शाखाओं का प्रयोग किया जाता है। आधार भाग मीन्स नीचे का भाग, जो हम शाखा दबाएंगे वो कौन सी लेंगे, जो आधार नीचे की साइड होंगी, ठीक है। एक कोमल शाखा से पत्तियों को हटाने के बाद, कोई शाखा है कोमल शाखा, जैसे ये है, इस पे ये पत्तियाँ आ रही हैं, ठीक है, तो एक कोमल शाखा है, कोई कोमल शाखा है, इस पे ये पत्तियों को हटाने के बाद एक चीरा लगाया जाता है। इस पत्ती पर एक चीरा लगाया जाता है और भूमि में दबा दिया जाता है और भूमि में दबा दिया जाता है। इस दबी हुई शाखा को दाब कहते हैं। जो शाखा दबाई है, जैसे ये वाली पत्ती काट के हमने दबाई थी या फिर शाखा, इसे बोले हैं, बोलते हैं हम दाब। और कुछ समय बाद इस भाग से जड़ें विकसित हो जाती हैं। जो भाग हमने दबाया है इससे ही जड़ें विकसित हो जाती हैं। इसके एग्जाम्पल हैं रसबेरी और नाशपाती। तो मैं एक बार और समझा देती हूँ। इसमें हम क्या करेंगे, एक मातृ पादप होगा, उसकी जो शाखाएं होंगी, मातृ पादप की जो आधार मतलब नीचे की साइड वाली शाखा होंगी, उन्हें हम मृदा मिट्टी में दबा देंगे और उन पर जब मृदा में दबी रहेंगी तो उन पर कुछ समय बाद जड़ें विकसित होने लग जाएंगी, ठीक है, जिस विकसित हो जाएंगी। एक कोमल शाखा से पत्तियों को हटाने के बाद, कोई कोमल शाखा है उससे हम पत्तियों को हटा देंगे और उस जो शाखा है उसमें चीरा लगाएंगे और मृदा में दबा देंगे, तो फिर जड़ें उत्पन्न होंगी, ठीक है, जड़ें उत्पन्न होंगी और जिस शाखा को हम दबा रहे हैं उसे हम बोलते हैं लेयर। और कुछ समय बाद इस भाग से जड़ें उत्पन्न हो जाएंगी। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना। नेक्स्ट वीडियो में हम दाब लगाने के सारे पार्ट्स पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you for watching.